तो क्या दोस्तों आप बिना वाईफाई डोंगल लगाए ये सारे चैनल को देखना चाहते हैं तो किस तरह से देख सकते हैं, पूरा डिटेल में बात करेंगे आज की इस वीडियो में। सब्सक्राइब करें JK dish info YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए डीटीएच के रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। So hello friends, welcome to JK dish info YouTube channel. दोस्तों मेरा नाम है जयेश कुमार और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि बिना वाईफाई एडेप्टर लगाए हम किस तरह से अपने सेट टॉप बॉक्स में इंटरनेट को चला सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम अपने बॉक्स के लिए कोई इस तरह का वाईफाई एडेप्टर को यूज़ करते हैं या फिर इससे छोटा एक वाईफाई आता है उसका यूज़ करते हैं। लेकिन दोस्तों इसके यूज़ करने से आपको एक वाईफाई डोंगल रखना पड़ता है अपने सेट टॉप बॉक्स के आसपास या फिर कोई एक मोबाइल को आपको रखना पड़ता है, तब भी आपका ये बॉक्स जो कि इंटरनेट पर वर्क करता है। तो जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक उपाय ये बताऊंगा कि इस वाईफाई डोंगल को यूज़ करे बगैर आप इंटरनेट को चला सकते हैं बिल्कुल आसानी से अपने बॉक्स में। तो किस तरह से दोस्तों आप इंटरनेट चलाकर YouTube, IPTV और जो भी दोस्तों आप सर्वर वगैरह ऑप्शन का यूज़ करना चाहे वो किस तरह से कर सकते हैं एक 3G dongle की मदद से। तो जी हाँ दोस्तों, ये 3G dongle आपको बिल्कुल YouTube ओके चलेगा आपका और बिल्कुल आप दोस्तों जो भी आप सेट टॉप बॉक्स में इंटरनेट चलाना चाहे या फिर जो भी वर्क करना चाहे इंटरनेट वाला, वो इस 3G dongle की मदद से आप बिल्कुल आराम से कर पाएंगे। ठीक है, तो किस तरह से करना है चलिए मैं आपको कुछ इसकी प्रोसेस दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको एक चाहिएगा 3G dongle और आपके यहाँ पर USB वाला पोर्ट। दोस्तों ये तिरसठ तिरसठ में और तिरसठ जीरो तीन में सेम ही प्रोसेस रहेगी और कोई और बॉक्स है तो थोड़ा सा इसमें डिफरेंस हो सकता है, बाकी जो मेन तरीका है वो बिल्कुल सेम है। तो आप समझ लिए दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये सारे कनेक्ट करके दिखाऊंगा और किस तरह से सारे फंक्शन यूज़ होते हैं ये सारा मैं कुछ आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको इस डोंगल को लगाना होगा इसमें। तो इससे पहले दोस्तों आपको डोंगल के अंदर आपको सिम कार्ड इंसर्ट करना होगा। तो आप जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सिम कार्ड ऑप्शन कर, ऐड करने का यहाँ पर आ, किस तरह से ऐड करना है यहाँ पर आपको शो हो रहा है। तो मैं यहाँ पर से अपना जो सिम कार्ड है वो ऐड कर लेता हूँ, यहाँ पर इंसर्ट कर लेता हूँ इस डोंगल में। तो सही तरीके से आपको जो अपना सिम कार्ड है वो इसके अंदर इंसर्ट कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आप इसे बंद कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मेरा जो ये 3G dongle अब एकदम ओके हो चुका है। और दोस्तों ये जो सिम कार्ड है उस पर आपको इंटरनेट होना चाहिए। ठीक है, और यहाँ पर USB ऑप्शन मिल रहा है और पीछे भी एक USB ऑप्शन मिल रहा है, तो कहीं पर भी आप लगा सकते हैं, लेकिन नेटवर्क अच्छा हो उस जगह पर आप लगाए तो बेहतर रहेगा। तो साइड में दोस्तों यहाँ पर मैंने इस तरह से इस इसको लगाना है। तो अब दोस्तों चलिए टीवी की ओर चलते हैं और दिखाता हूँ मैं किस तरह से ये काम करता है। तो सबसे पहले दोस्तों इस वाईफाई एडेप्टर को मैं यहाँ पर सॉलिड तिरसठ तिरसठ मेरे बॉक्स में यहाँ पर लगाता हूँ। तो जैसे ही दोस्तों आप इसे यहाँ पर लगाएंगे तो इसके अंदर दोस्तों जो एक लाइट जलेगी और टीवी स्क्रीन पर आपको दोस्तों U S B three G ऐसे लिख कर एक लोगो मिलेगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑन हो चुका है। तो ये दोस्तों अलग अलग अपने डोंगल के मुताबिक हो सकता है, किसी में लाइट है किसी में नहीं है, तो इस पर डिपेंड नहीं करता ज़्यादा। यहाँ पर आपको टीवी स्क्रीन पर दिखना चाहिए कि आपका जो ये U S B three G dongle है वो कनेक्ट हुआ या फिर नहीं है। तो यहाँ पर मेरा जो कनेक्ट हुआ या नहीं उसके लिए आपको थोड़ा सा सेटिंग करना पड़ेगा। तो सबसे पहले दोस्तों मेनू में चले जाइए और मेनू में जाने के बाद दोस्तों आपको जाना है Network Setting में। तो यहाँ पर आप देख लीजिए थ्री जी का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पर ऑन है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए कनेक्टिंग हो रहा है, फिर नो कनेक्शन आ रहा है, कनेक्टिंग हो रहा है, नो कनेक्शन आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको करना पड़ेगा थोड़ा सा सेटअप। सेटअप करने के लिए आप ग्रीन बटन प्रेस करेंगे अपने रिमोट में से। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी है ग्रीन सेटअप के लिए ग्रीन बटन, तो रिमोट में आपको ग्रीन बटन को प्रेस करना है तो आपका जो सेटअप है वो ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर सिंपल सेटअप है, कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन ध्यान से देखिए। यहाँ पर दोस्तों ऑटो जहाँ पर लिखा है वहाँ पर दोस्तों आपको कर लेना है मैनुअल, क्योंकि ऑटो में दोस्तों यहाँ पर कनेक्ट नहीं होगा, तो ऑटो की जगह आप मैनुअल कर दीजिए। यहाँ पर एरिया में दोस्तों आप इंडिया में रहते हैं तो इंडिया कर लीजिए और अपने हिसाब कंट्री सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इंडिया में हूँ तो इंडिया सिलेक्ट कर लिया। तो ऑपरेटर दोस्तों एयरटेल का सिम कार्ड है तो इसलिए यहाँ पर एयरटेल रखा है। और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे सेव का बटन है वहाँ पर प्रेस ओके कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर ओके करोगे तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रोसेस होगी कनेक्टिंग, आप देख सकते हैं यहाँ पर कनेक्टिंग का मैसेज है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कनेक्टेड सक्सेसफुल इस तरह पर कनेक्टेड का मैसेज आ जाएगा आपके पास। तो दोस्तों अब हमारा जो डोंगल है एकदम रेडी है, यानी कि इंटरनेट हमारे इस बॉक्स के साथ कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए इसे चेक करने के लिए दोस्तों हम सबसे पहले YouTube को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे मैं यहाँ YouTube को ओपन करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर अपडेटिंग हो रहा है। और क्योंकि दोस्तों ये थ्री जी नेटवर्क है इसीलिए थोड़ा सा यहाँ पर से टाइम लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपन हो चुका है। चलिए मैं कोई वीडियो चलाने की कोशिश करता हूँ, वैसे मेरा इंटरनेट काफ़ी स्लो है। तो इसके बाद भी दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पर इंटरनेट चल रहा है, के बी पंद्रह के बी आठ के बी जितनी यहाँ पर स्पीड आ रही है, ठीक है। तो देख सकते हैं अब यहाँ पर वीडियो चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा स्पीड कम है इसीलिए अच्छी तरह से नहीं चल रहा है। बाकी दोस्तों आप जो काम है इंटरनेट यहाँ पर से कनेक्ट हो चुका है। अगर आपका नेट का नेटवर्क अच्छा है तो कम्प्लीटली आप YouTube चला पाओगे। उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं वेदर की। तो ये दोस्तों मैं आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर हमारा जो इंटरनेट हो वो सक्सेसफुली यहाँ पर से कनेक्ट हो चुका है। और जो भी दोस्तों आप इंटरनेट वाले काम यहाँ पर करना चाहते हैं तो ये सारे आप यहाँ पर से कर पाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर वेदर भी एकदम ओके चल रहा है। उसके बाद दोस्तों आप iptv अगर चलाना चाहे तो आप इंटरनेट से चला सकते हैं, अगर आपकी नेट की स्पीड अच्छी है, अनलिमिटेड आपके पास नेट है तो ठीक है। बाकी आप यहाँ पर से दोस्तों जो भी ऑप्शन आ रहे हैं एक्सेस कंट्रोल के जो ऑप्शन है वगैरह आप आ, मतलब एक्टिव करना चाहे तो कर सकते हैं। आप, आप देख सकते हैं आप यहाँ पर इस तरह से मेरे पास यहाँ पर ऑनलाइन है अभी। तो ये दोस्तों अगर आप ऑनलाइन करते हो तो सारे आपके चैनल बिल्कुल चल जाते हैं, ठीक है।
और दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें। और फ़िलहाल के लिए दोस्तों आप देख लीजिए यहाँ पर कम्प्लीटली सारे चैनल एकदम ओके चल रहे हैं इस पर। बाकी कोई भी दोस्तों यहाँ पर मैंने नेटवर्क कनेक्ट नहीं किया है, तो आप 3g dongle से दोस्तों इस तरह से इंटरनेट यूज़ करके मज़ा ले सकते हैं। तो छोटा सा वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद। तो दोस्तों अगर आप वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल पर नए मेहमान हैं पहली बार आए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी दोस्तों इस तरह से नए नए वीडियो के साथ मिलते रहेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।